इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि dragon fruit हम घर पे कैसे उगा सकते हैं वो भी बहुत ही high quality का और बहुत sweet क्योंकि market में आपने जो dragon fruit खाया होगा वो ज्यादा मीठा नहीं होता है तो जनरली बहुत लोगों वो टेस्ट में अच्छा भी नहीं लगता लेकिन मैं घर पे दो साल से उगा रहा हूं और सच मानिये इससे असान कोई और फल नहीं है उगाना तो आप देख सकते हैं यह देखिए dragon fruit लगया है इसके और अभी यह आज हम इसको harvest भी करेंगे और इस dragon fruit कैसे होगाना शुरू किया अगर आप देख सकते हैं तो मैंने स्टार्टिंग में यह वाली जो cutting है चोटी सी cutting है यह online मैंने मनवाई थी जिसके बाद मैंने पिछले तीन साल में इस तरह के चार प्लांट बना लिए हैं तो अगर आप dragon fruit होगाना चाहते हैं सबसे पहले आ कि मुझे याद नहीं मैंने किस साइट से मंगाया था तीन साल पहले था आइटिंग वाज शौप क्लू करके साइट थी वहां से मंगवाया था तो आप देख सकते हैं उसके बाद इसको गाना आसान मैंने इसलिए बोगा था इसमें ना तो कुछ नीम उइल वगरे का स्प् ट्रेल की यहिसी यह बना हुआ है क्योंकि यह जो है यह सपोर्ट के बिना स्टैंड निंग कर सकता है तो इसको हमें सपोर्ट देनी पड़ती है तो हमें ट्रेल बनाना पड़ता है तो मैंने यह pbc pipe यूज की है उसके ऊपर मैंने एक टायर लगा दिया है आप आइरन वाल जो ट्रेल है वो भी यूज़ कर सकते हैं तो चलिए पहले मैं आपको हार्विस्ट करता हूँ और साथ-साथ मैं आपको बताऊंगा इसको यह देखिए इसका साइज वा कलर इस चीज की गैरेंटी दे रहा हूँ कि मार्किट में इससे मीठा हो नहीं सकता है क्योंकि यह बिल्कुल और्गैनिक है वो साइज थोड़ा बढ़ा करने के लिए खैमिकल यूज़ करते हैं जिससे उसका टेस्ट जो है वो गड़बड हो जाता है यह देखिए आप यह देख सकते हैं यहां कांटे कांटे काफी होते हैं तो केरफुली आपको यह हर्वेस्ट करना पड़ेगा इस तरह से आप ट्विस्ट कर सकते हैं दोनों तरफ आप जानते हैं मार्किट में यह ऐसा फ्रूट जो है वह सो से डवर डेट सो रुपे पर पीस मिलता है तो आप चाहें तो इसको घर पर असानी से उगा सकते हैं और इसके लिए आपको सालों साल वेट नहीं करना पड़ेगा यह दो साल के बाद ही फ्रूटिंग शुरू कर एक यह प्लांट है जिस पर मैंने लोहे की ट्रेल में लगाया हुए और इसके आप देख सकते हैं ड्रेगन फ्रूट अब हार्वेस्ट के लिए तैयार है यह साइज देख सकते हैं क्या बड़ी हा साइज है क्या बड़ी हा कलर है तो यह आउट साइड से भी रेड है और अ इसके इलावा इस फ्लावर का हमने पॉलिनेशन किया है इसमें भी जल्दी ही यह फ्रूट बन जाएगा और इस तरह यह जल्दी फ्रूट बन जाएगा यह देख सकते हैं साइज इनका बहुत असान ड्रेगन फूट अगाना आप योगा सकते हैं और अगर आपको कोई डाउट हो तो मेरे चैनल पर आप कमेंट करके पूस सकते हैं इसकी कटिन का आपको अरेंज करना पड़ेगा और मैं बहुत जल्दी बहुत सारे प्लान बनाने का प्लान कर रहा हूं ठीक है अंदर से कितना ब्यूटिफूल और यूसी दिखता है तो यह देखिए इसको अभी मैं बीच से काटूंगा यह देखिए यह इसका कलर है और नाइफ के ऊपर भी इसका जूस लग गया है तो यह कितना जूसी है और यह बहुत स्वीट है